सो हेलो एवरीवन, आज के क्लास का जो टॉपिक है वो है package.xml। ओके, सो हम लोग समझेंगे कि package.xml क्या होता है। जब आप लोग कंपनी में जाओगे तब आपको इस वर्ड का बहुत यूज सुनने को मिलेगा और ये बहुत ही यूजफुल चीज़ है package.xml। ठीक है, इसका क्या यूज है, क्यों, अ, कब कब यूज करेंगे, ये सारी चीज़ें मैं अभी आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो सबसे पहले तो ये चीज़ समझ लो कि पैकेज क्या होता है और ये एक्सएमएल किसको बोलते हैं। देखो, XML means extensible markup language, right. ये एक एक्सटेंशन है जो कि यूज किया जाता है आपके पैकेज को अलग तरीके से डिफाइन करने के लिए। मतलब आपकी अगर कोई फाइल है, राइट, जैसे हमारी वर्ड फाइल होती है वो डॉट डॉक होती है, कोई डॉट पीपीटी होती है, कोई डॉट पीडीएफ होता है, है ना। डिफरेंट डिफरेंट फाइल्स के डिफरेंट डिफरेंट एक्सटेंशन होते हैं। पीपीटी वाली फाइल वर्ड नहीं हो सकती, एक्सेल नहीं हो सकती, बराबर। उसी तरीके से आपके पैकेज फाइल को डिफरेंट शो करने के लिए उसको एक्सटेंशन दिया गया है डॉट एक्सएमएल। ओके, नाउ अब ये पैकेज क्या होता है। देखो, पैकेज का मतलब मैं पहले आपको बता दूं कि इसमें ऐसा कोई डरने वाला वर्ड नहीं है पैकेज। ठीक है, देखो आप कंपनी में जाओगे आपको बोलेंगे पैकेज बनाओ, ये बनाओ, वो बनाओ। अब बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको ये सारी चीजें नहीं आती। ठीक है, जब शुरुआत में हमको भी नहीं आती थी, हम भी सीखे, राइट। तो पैकेज को मैं आपको एकदम सिंपल लैंग्वेज में समझाता हूँ कि व्हाट इज पैकेज। ठीक है, देखो आप सबने पेन ड्राइव यूज किया होगा, करेक्ट। पेन ड्राइव क्या करता था जब हम लोग, अभी तो pen drive almost gone, right, मतलब, लेकिन पहले क्या होता था, पहले केस में आज से कुछ आठ नौ साल पहले इतना डेटा नहीं होता था। पाँच सौ बारह एमबी के पेन ड्राइव आते थे, एक जीबी के, दो जीबी के, बहुत हो गए। दो जीबी के तो ऑलमोस्ट मुझे लगता है दो जीबी, चार जीबी या आठ जीबी हाईएस्ट हो जाता था उस समय में। ठीक है, तो पेन ड्राइव का मेन पर्पस क्या होता है कि इधर का डेटा उधर ट्रांसफर करना, करेक्ट। हम लोग क्या करते थे, अगर हमारे पास कोई सीडी है, कोई डीवीडी है और हमको पता है कि हमको, अ, कहीं सीडी खराब ना हो जाए या डीवीडी खराब ना हो जाए या फिर हमारे कंप्यूटर में जो डेटा है वो, अ, कभी करप्ट ना हो जाए, तो हम लोग क्या करते थे, उसका बैकअप लेके रखते थे। कहाँ पे? पेन ड्राइव के अंदर, बराबर। या फिर हमको हमारे घर से किसी दूसरे घर में जाके प्ले करना है तो हम लोग पूरा का पूरा कंप्यूटर का डिब्बा उठा के तो जाते नहीं थे, राइट। ना ही उस समय लैपटॉप्स इतने ज़्यादा यूज में होते थे जितना आज यूज होते हैं, है ना। तो उस समय हम लोग पेन ड्राइव लेते थे। हम पेन ड्राइव में कोई मूवी डाउनलोड कर, मूवी स्टोर कर लेते थे हमारे कंप्यूटर के अंदर की, या किसी हमारे फ्रेंड ने दे दी उसके अंदर की, राइट। कोई सॉन्ग्स, कोई वीडियोस या कोई भी फाइल्स, कोई आपके ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स एक्सेट्रा, ये आप सब किसमें स्टोर करते थे? पेन ड्राइव में स्टोर करते थे। और वो पेन ड्राइव को आप दूसरे सिस्टम में, मतलब एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में लगाते थे, जिससे क्या होता था कि आपके एक कंप्यूटर की मूवी दूसरे कंप्यूटर में दिख रही है, आपके एक कंप्यूटर का डॉक्यूमेंट दूसरे कंप्यूटर में दिख रहा है, राइट, इधर के सॉन्ग्स उधर चल रहे हैं, करेक्ट। तो ये सब किसके थ्रू पॉसिबल होता था? ये पॉसिबल हो पाता था आपके पेन ड्राइव के थ्रू, राइट। मतलब जो आपका पेन ड्राइव था ये एक कम्युनिकेशन क्रिएट करता था, ठीक है, या कम्युनिकेशन को इनिशिएट करता था between, between two devices. Okay, between two devices क्या होता था ये कम्युनिकेशन। ओके, तो ये कम्युनिकेशन को क्रिएट करता है जैसे मैंने बोला, राइट। मतलब ये आपका है कंप्यूटर वन, ठीक है, और वो है आपका कंप्यूटर टू, कंप्यूटर वन और इधर है आपका कंप्यूटर टू, राइट। अब यहाँ पे क्या होता है, कम्युनिकेशन होता है। कौन सा? टू वे कम्युनिकेशन। कैसे, कैसे होता है? इधर का डेटा इधर, इधर का डेटा इधर पास कर सकते हो एंड इधर का डेटा इधर पास कर सकते हो। किसकी मदद से? पेन ड्राइव की मदद से, ठीक है। पेन ड्राइव में आपको बस यहाँ पे एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सबको पता होगा पेन ड्राइव क्या होता है, ठीक है। अब इसकी जगह पे पेन ड्राइव लो, सीडी लो, कुछ भी लो, पेन ड्राइव सबसे थोड़ा फैमिलियर है, इसलिए मैं पेन ड्राइव का एग्जांपल दे रहा हूँ आपको, ठीक है, समझ गए। तो बस यही काम आज के जमाने में आपका package.xml करता है, ठीक है। किस क्यों करता है, मतलब salesforce में, ठीक है। अब package.xml से आप गाने तो डाउनलोड नहीं भेजोगे या मूवीज नहीं भेजोगे, राइट। तो यहाँ पे बस मैं जनरल एग्जांपल दिया आपको कि पेन ड्राइव क्या करता है, इधर का डेटा इधर या इधर का डेटा इधर करने का काम करता है। क्यों? ताकि अगर एक कंप्यूटर से आपका कोई मूवी या आपकी ऑफिशियल डॉक्यूमेंट या कुछ भी अगर उड़ जाए, किसी तरीके से करप्ट हो जाए, ठीक है, लॉस्ट हो जाए, तो आप उसका बैकअप स्टोर करते हो पेन ड्राइव में और फिर उधर उसको दूसरी जगह पे जाके स्टोर कर देते हो। वही काम आपका यहाँ पे package.xml करता है। package.xml अभी यहाँ पे क्या कर रहा है आपको कि आपकी जो ऑर्ग है, कौन सी, salesforce की, ठीक है, आपकी जो salesforce की ऑर्ग है, अब यहाँ पे आप जो भी कुछ बनाते हो, बराबर एक जगह पे बना रहे हो, अब यहाँ पे आपके क्लाइंट का डेटा है, आपका डेटा है, बराबर, आप जो भी डेवलपमेंट कर रहे हो वो सब कुछ है, यहाँ पे आपकी एप्स है, ऑब्जेक्ट्स है, है ना। यहाँ पे देखो मैं लिख रहा हूँ, यहाँ पे आपकी एप्स है, राइट, ऑब्जेक्ट्स है, उसकी फील्ड्स है, करेक्ट, उसके बाद आपकी कस्टम सेटिंग्स है, बराबर, कस्टम Metadata है, एक्सेट्रा, ठीक है, बहुत सारी चीजें होती है वैसे तो, ठीक है, उसके बाद आपके जो भी कुछ आपने परमिशन सेट्स बनाए होंगे, ठीक है, आपने एपेक्स क्लासेस बनाए होंगे, आपने एपेक्स ट्रिगर्स बनाए होंगे, ठीक है, आपने विजुअल फोर्स पेजेस बनाए होंगे, आपने लाइटनिंग के ऑरा कंपोनेंट्स बनाए होंगे, ठीक है, लाइटनिंग ऑरा के कंपोनेंट्स बनाए होंगे, आपने lwc कंपोनेंट्स बनाए होंगे, ओके, उसके बाद आपने कोई स्टैटिक रिसोर्सेज बनाए होंगे, ठीक है, आपने कोई कस्टम लेबल बनाया होगा, ठीक है, आ, बहुत सारी चीजें हो सकती है, ठीक है, जिसको जिसको ये सपोर्ट करेगा वो सारा का सारा डेटा वो आपको देता है, ठीक है। तो ये कहाँ पे है आपकी, इस ऑर्ग वन में है, कहाँ पे है, ऑर्ग वन नाम के ऑर्ग में है, ठीक है, या माई ऑर्ग लिख लेते हो, ऑर्ग इसका नाम है माई ऑर्ग, बराबर। बट अभी क्या हो रहा है कि कंपनीज में कहीं पे वीकली बेसिस पे, कहीं पे मंथली बेसिस पे, कहीं पे क्वार्टरली बेसिस पे आपकी जो ऑर्ग होती है वो रिफ्रेश होती है। रिफ्रेश होने का मतलब क्या है कि ये अभी आपकी ऑर्ग चालू है, राइट। अब यहाँ पे यहाँ का डेटा क्या होता है, प्रोडक्शन में जाता है, प्रोडक्शन के एनवायरनमेंट में इधर डेटा जाता है, ठीक है, यहाँ का डेटा इधर जाता है प्रोडक्शन जब डिप्लॉय करते हैं। डिप्लॉयमेंट कैसे होगा ये सब मैं आपको नेक्स्ट वीडियोस में और बताऊंगा डीप में, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, एक जगह पे डिप्लॉय करते हैं, देन इसको प्रोडक्शन में डिप्लॉय करते हैं, मतलब एक जगह पे डेवलप करते हैं, देन इसको प्रोडक्शन में डिप्लॉय करते हैं, राइट। तो ये है ऑर्ग आपकी क्रिएट करने वाली, ये है आपकी डिप्लॉय करने वाली। रिफ्रेश जब होते हैं, रिफ्रेश से क्या होता है कि आपकी ओरिजिनल जो प्रोडक्शन की ऑर्ग है उधर का पूरा का पूरा लेटेस्ट डेटा जो है वो आपके इस, इस वाले ऑर्ग में आ जाता है, आपकी यूएटी में आ जाता है, ठीक है। तो उससे क्या हो जाता है कि आपने जितना भी काम किया, सपोज आप किसी एपेक्स क्लास के ऊपर काम कर रहे हो, या आप किसी टिकट के ऊपर काम कर रहे हो, या आप किसी विजुअल फोर्स पेज के ऊपर काम कर रहे हो, आप किसी का आपने कोई कस्टम फील्ड बनाई या आपने कोई कस्टम ऑब्जेक्ट बनाया, राइट, तो वो सारा का सारा उड़ जाएगा। क्यों? क्योंकि ये एज इट इज यहाँ पे जो है ना, ये एज इट इज इधर कॉपी हो जाता है पूरा का पूरा, बराबर। मतलब देखो, अब मेरे पास ना मेरे लैप मेरे कंप्यूटर में एक ड्राइव है, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, उस ड्राइव की जगह पे, मतलब उस ड्राइव में सपोज करो दो मूवीज है, एक फोल्डर है उसमें दो मूवीज है। अब मैंने क्या किया, दूसरे फोल्डर को उस फोल्डर के ऊपर ओवरराइड कर दिया। ओवरराइड करने से क्या हुआ, मेरा जो पहले वाला था वो पूरा का पूरा पार्ट उड़ गया, बराबर, और वहां पे नई चीज आ गई। उसी तरीके से ये वाला जो ऑर्ग का डेटा होता है ये इसके ऊपर पूरा ओवरराइड हो जाता है। ओवरराइड होने से ये उड़ जाता है। तो आप जिस टिकट पे काम कर रहे हो, मतलब आप किसी एपेक्स क्लास या ट्रिगर के ऊपर काम कर रहे हो जो अब तक प्रोडक्शन में नहीं गया है, डिप्लॉय नहीं हुआ है, वो भी उड़ जाएगा, तो आपकी मेहनत तो गई पानी में, बराबर। तो ऐसे केसेस को हैंडल कैसे करेंगे?
ये एक सिनारियो, ठीक है। सेकंड सिनारियो, आप जो भी काम कर रहे हो उसका आपको टाइम टू टाइम बैकअप लेके रखना है, बराबर, ताकि अगर आपकी ऑर्ग में कुछ भी गड़बड़ होगी, है ना, जैसे ओवरनाइट आपकी ऑर्ग हो गई क्रैश, या ओवरनाइट आपकी ऑर्ग में कुछ ऐसा इशू आया जिसकी वजह से आपका डेवलपमेंट पूरा का पूरा लॉस्ट हो गया, तो ऐसे केसेस में आपने जितनी मेहनत की वो सब गई पानी में, ठीक है। ये हो गया आपका सिनारियो नंबर टू। आपका तीसरा सिनारियो होता है जब आपको एक ऑर्ग का डेटा दूसरे ऑर्ग में भेजना है, मतलब यूएटी टू प्रोडक्शन डिप्लॉयमेंट करना है, या फिर आपको डेवलपर ऑर्ग से क्यूए की ऑर्ग में Deployment करना है, या आपको डेवलपर की ऑर्ग से यूएटी की ऑर्ग में डिप्लॉयमेंट करना है, मतलब एक मशीन से दूसरी मशीन में या एक सिस्टम से एक ऑर्ग से दूसरी ऑर्ग में जब आपको डेटा भेजना होता है, तब आप नॉर्मल तरीके से क्या बोलेंगे इसको कि पेन ड्राइव में कॉपी करेंगे और उधर जाके पेस्ट करेंगे, मतलब यहाँ पे कॉपी, यहाँ पे उसको बैकअप लेंगे और इधर जाके पेस्ट करेंगे। तो बस अपने को package.xml अपना यही काम करता है, इधर का सामान उधर, इधर का डेटा उधर, ठीक है। यही होता है, इसको सिंपल टर्म्स में समझोगे तो इससे अलग कुछ नहीं होता है package.xml. तो दिमाग से इस चीज का डर निकाल देना कि package.xml कोई बहुत बड़ी चीज होती है, ठीक है। अब ये package.xml बनता कैसे है ये समझेंगे, राइट। तो आप अगर गूगल पे जाओगे तो salesforce के डॉक्यूमेंटेशंस में इसका आपको मिल जाएगा, ठीक है। इसमें मैंने यहाँ पे कुछ ओपन करके रखा है, देखो simple package package.xml for manifest files. यहाँ पे देखो आपको ये जो ऊपर वाला सिंटैक्स है इसको हमेशा एज इट इज रखना, ठीक है, इसको भी एज इट इज रखना। वर्जन अगर आप अपने क्लास का चेंज करते हो तो आप वर्जन चेंज करो, लेकिन जब तक आप प्रो नहीं होते कुछ छेड़ना मत, ठीक है। सिर्फ इतना पार्ट और इतना पार्ट एज इट इज रखो, आपको जितना भी काम करना है यहाँ पे करोगे, ठीक है। अब ये क्या काम है देखो, अगर आपकी ऑर्ग में कितने Objects है सबका सब आपको बैकअप निकालना है, सारे Objects का। अब हो सकता है सौ ऑब्जेक्ट हो, अब आप मेरे को बताओ सौ ऑब्जेक्ट का डेटा आप कॉपी कैसे करोगे? अगर आपकी ऑर्ग आज रिफ्रेश होने वाली है, मतलब आपका पुराना पूरा डेटा उड़ जाएगा, पुराना पूरा डेटा उड़ जाएगा, या आपको पता आपको पता भी नहीं कि आपकी ऑर्ग आज रिफ्रेश होने वाली है, या फिर कुछ क्रैश हो गया, कुछ भी हो गया, आपको बैकअप कहाँ से मिलेगा, राइट। तो आपको पहले बैकअप निकाल के रखना पड़ेगा। तो सौ ऑब्जेक्ट का डेटा बैकअप करने के लिए कितना समय लग जाएगा? ऑब्जेक्ट का निकालोगे, फील्ड निकालोगे, उसकी डिफरेंट डिफरेंट फाइल्स निकालोगे, static resources, custom label, custom setting, permission set, apex class, apex trigger, हर चीज निकालते बैठना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर आपको सारे के सारे Objects निकालने हैं तो आप डायरेक्टली क्या लिख सकते हो, स्टार।
क्या लिख सकते हो? स्टार। स्टार का मतलब होता है ऑल। और अगर आपको सारे नहीं निकालने हैं, पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट, जैसे अकाउंट ऑब्जेक्ट का ही बैकअप चाहिए मेरे को, या होटल ऑब्जेक्ट का ही चाहिए, या प्रॉपर्टी ऑब्जेक्ट का ही चाहिए, या अपॉर्चुनिटी ऑब्जेक्ट का ही चाहिए, तो आपको वहाँ पे यहाँ पे ऑब्जेक्ट का नाम मेंशन करना पड़ेगा। सेम तरीके से फील्ड, अगर आपको किसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट की कुछ पर्टिकुलर फील्ड्स का ही बैकअप चाहिए तो आपको यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा और यहाँ पे इसका नेम चेंज करना पड़ेगा। ये नेम क्या होता है? टाइप, कि आपको कौन से टाइप के डेटा का बैकअप चाहिए, मतलब ऑब्जेक्ट का चाहिए, फील्ड का चाहिए, लाइटनिंग कंपोनेंट्स का चाहिए, स्टैटिक रिसोर्सेज का चाहिए, समझ रहे हो, डिफरेंट डिफरेंट। ओके, तो इस तरीके से बनता है पैकेज। तो देखो मैं आपको दिखाता हूँ, ये है मेरा पेज, ठीक है। यहाँ पे देखो लाइन नंबर वन एंड टू ये एज इट इज रखी है मैंने, लाइन नंबर सेवन एंड एट इसको भी एज इट इज रखा है। चेंज कहाँ पे करेंगे हम लोग? यहाँ पे। ये चेंज कैसे यूज होगा देखो, अगर मुझे अपेक्स सबसे पहले तो ऑब्जेक्ट का करेंगे, ठीक है, तो ऑब्जेक्ट का डेटा निकालने मतलब तो क्या लिखेंगे उसकी जगह पे, देखो ये Custom Object, ये क्या है टाइप, कि आपको इस टाइप का डेटा निकालना है। यहाँ पे आ गया Custom Object. अब मुझे सारे ऑब्जेक्ट का निकालना है तो मैं स्टार कर दूंगा, ठीक है। और अगर मेरे को सारे ऑब्जेक्ट का नहीं निकालना है, सिर्फ मैं चाहता हूँ कि मुझे अकाउंट ऑब्जेक्ट का चाहिए, बराबर, और मुझे चाहिए होटल ऑब्जेक्ट का डेटा, ठीक है, तो होटल ऑब्जेक्ट मेरा Custom Object है तो उसका एपीआई नेम, मुझे चाहिए रूम ऑब्जेक्ट का डेटा, ठीक है, इस तरीके से। अब मुझे सपोज करो फील्ड चाहिए, किसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के अंदर की फील्ड चाहिए, तो वो कैसे करोगे? तो उसके लिए आप यहाँ पे Custom Object की जगह पे लिख दोगे Custom field, ठीक है। और मेंबर्स में, अब मेंबर्स में सपोज करो मुझे होटल ऑब्जेक्ट के अंदर की नहीं, अब मैं दूसरा ऑब्जेक्ट लिखता हूँ, ठीक है, होटल अंडरस्कोर स्टाफ मेरा स्टाफ ऑब्जेक्ट है, उसका दिख, आ, हाँ ये होटल स्टाफ मेरा ऑब्जेक्ट है, इसकी अगर मुझे कुछ फील्ड चाहिए, पूरा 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 का पूरा ऑब्जेक्ट नहीं चाहिए, सिर्फ कुछ ही फील्ड चाहिए, तो कैसे लेंगे वो बता देता हूँ मैं आपको। तो देखो सबसे पहले आपको लेना पड़ेगा कि जिस ऑब्जेक्ट की फील्ड चाहिए उस ऑब्जेक्ट का एपीआई नेम, जो हमने यहाँ पे अभी लिख लिया, बराबर, डॉट, डॉट के बाद यहाँ पे क्या आएगा, आपको जो फील्ड चाहिए वो ले लो, जैसे मुझे एड्रेस प्रूफ टाइप चाहिए, ठीक है, तो ये फील्ड का पूरा Metadata आपको मिलेगा, ठीक है। अगर मेरे को और किसी दूसरे ऑब्जेक्ट की कोई फील्ड चाहिए तो वो भी मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ, ठीक है, जैसे यहाँ से लेता हूँ मैं ईमेल वाला एक, ठीक है, तो ईमेल यहाँ पे लिख दूंगा। अब अगर मुझे आ, और कोई ऑब्जेक्ट है, मेरा सैलरी पोर्टल है, ठीक है, यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे जाने के बाद अब मुझे इसकी कुछ फील्ड चाहिए, ठीक है, तो इसकी फील्ड निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, बस इसके सैलरी पोर्टल वाले एपीआई को कॉपी करेंगे, ठीक है, और इसकी आपको जो फील्ड चाहिए वो आप ले लो। अभी इसके अंदर एक भी फील्ड नहीं है क्या, ठीक है, तो एक आध ये स्टैंडर्ड फील्ड ले लेते हैं, ठीक है, नेम नाम की ये वाले ले लेते हैं, अभी कोई फील्ड नहीं है तो छोड़, ओके, ऐसे समझे। अगर आपको Custom Object हो गया, Custom field हो गया, अगर आपको एपेक्स क्लासेस चाहिए, क्या चाहिए, एपेक्स क्लासेस, तो उस केस में आपको क्या करना है, देखो इसी को कॉपी करता हूँ, इसी को पेस्ट करता हूँ, ठीक है, ये बाकी का हटा देंगे यहाँ से। अब एपेक्स क्लासेस आपकी किसी ऑब्जेक्ट के अंदर स्टोर होते हैं क्या, नहीं, राइट। तो आपको सिंपल क्या करना है, आपके एपेक्स क्लास का नाम लेना है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ और यहाँ पे एपेक्स क्लास लिखता हूँ, ठीक है, एपेक्स क्लास लिख दिया। अब यहाँ पे आएंगे, अब सपोज करो मुझे ये वाला एपेक्स क्लास चाहिए, बराबर, तो इसको उठाऊंगा और यहाँ पे इसका नाम पेस्ट कर दूंगा। बट क्या ये कोई Custom field है क्या, नहीं, एपेक्स क्लास है। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे एपेक्स क्लास। तो एपेक्स क्लास लिखते हैं कि एपेक्स क्लासेस लिखते हैं, देखो क्या लिखा है, एपेक्स क्लास, ठीक है। अब अगर आपको ट्रिगर चाहिए तो ट्रिगर के लिए भी सेम कैसे करोगे, यहाँ पे एपेक्स क्लास की जगह पे क्या आएगा, एपेक्स ट्रिगर, ठीक है। एपेक्स ट्रिगर का नाम दे दो आप यहाँ पे, देखो मेरे पास अभी कौन से कौन से ट्रिगर्स हैं, एपेक्स ट्रिगर्स, ठीक है। तो जैसे मेरे पास ये होटल ऑब्जेक्ट ट्रिगर है एक, इसको ले लेता हूँ, ठीक है, और उसका नाम मैं यहाँ पे पुट कर दूंगा, ठीक है। इसी तरीके से आप, आपके पास अगर कोई लाइटनिंग कंपोनेंट होगा, कोई विजुअल फोर्स पेज होगा, कुछ भी होगा, ठीक है, आप देखो ये फॉर्मेट को फॉलो कर सकते हो। अगर सारा डेटा चाहिए तो स्टार लिखो, देखो एपेक्स क्लास, एपेक्स के कंपोनेंट्स, एपेक्स के पेजेस, एपेक्स के टेस्ट सूट। अगर आपको टेस्ट क्लास पता हो तो टेस्ट सूट नाम का कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए, और अगर नहीं हो तो आप मुझे बताओ, मैं इसके ऊपर भी एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा, टेस्ट सूट कैसे क्रिएट होता है, टेस्ट सूट का यूज क्या होता है, इसका भी वीडियो बना दूंगा, ठीक है। Then static resources, lightning component bundle, different different आपको जो चाहिए आप ले सकते हो। अगर आपको टेस्ट क्लास चाहिए तो टेस्ट क्लास भी आपके एपेक्स क्लास का ही पार्ट है, राइट। तो यहाँ से हम लोग टेस्ट क्लास भी ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको टेस्ट क्लास का नाम पुट करना पड़ेगा। कैसे करोगे टेस्ट क्लास का नाम पुट, एपेक्स क्लास में जाएंगे, ठीक है, और यहाँ पे जैसे ये वाला है, ठीक है, ये मेरे पास एक टेस्ट क्लास है, तो इसको उठाता हूँ और यहाँ पे कर देता हूँ पेस्ट। ठीक है, हो गया। चलो, तो आई थिंक इनफ है, हमने जितना किया पैकेज, ये हम लोग पैकेज बना रहे हैं। ठीक है, हर बार आपको टाइप्स लिखना पड़ेगा, क्योंकि देखो यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, यहाँ पे फील्ड है, यहाँ पे क्लास है, यहाँ पे ट्रिगर, तो उसको बताना पड़ेगा। देखो जैसे पेन ड्राइव में फोल्डर क्रिएट करते हैं कि एक में मूवीज है, एक में गाने हैं, एक में डॉक्यूमेंट्स है, एक में ये है वो, राइट। उस तरीके से यहाँ पे ये फोल्डर्स जैसा क्रिएट हो रहा है। ठीक है, जितना रियल टाइप से जोड़ोगे उतना ज्यादा इजीली समझेगा चीजें आपको। ज्यादा टेक्निकल जाओगे दिमाग के ऊपर से जाएगा, और कंपनी में जाने के बाद आपके आजू बाजू वाले ज्यादा टेक्निकल बात करेंगे तो आपका मोरल वैसे भी डाउन हो जाएगा। ठीक है, इसलिए चीज़ों को मैं सिंपल तरीके से समझाता हूँ, आप सिंपल तरीके से समझो और उसको इम्प्लीमेंट करो। ठीक है, तो देखो अभी ये नॉर्मल एक नोटपैड फाइल है, ये अभी xml file बनी नहीं है, तो इसको xml file कैसे बनाएंगे, तो देखो चलो इसको मैं करता हूँ अभी सेव। सेव किया, इसका नाम दे देता हूँ पैकेज, राइट। अब यहाँ से जाएंगे और इसको जो एक्सटेंशन है वो दे देंगे डॉट, ये एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज वाला। ठीक है, सेव करेंगे। कहाँ पे सेव करूँ इसको मैं अभी, अभी के लिए आपको डेस्कटॉप पे दिखा देता हूँ। ठीक है, सेव करेंगे। अच्छा, ऑलरेडी कोई फाइल है, इसको डिलीट कर देंगे। ठीक है, सेव करता हूँ। ठीक है, वो फाइल ना ऑलरेडी ओपन है, ठीक है, कोई बात नहीं, आ, दूसरे नाम से सेव कर देता हूँ। ठीक है, पैकेज नाम से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, Package one dot XML, और इसको मैं डेस्कटॉप पे करता हूँ, या लोकेशन चेंज कर देना। आप देखो बदल गया इसका कलर, कलर बदल गया क्योंकि अभी ये बन गई xml file. ठीक है, क्या बन गई, xml file. यहाँ पे वर्जन क्या दिया है, लेटेस्ट वर्जन आपके ऑर्ग का, ठीक है, ये दिया गया है यहाँ पे। अब ये बन गया। अब आप, आप क्या कर सकते हो, इस तरीके से आपका बन जाएगा package.xml, राइट। अब आती है बारी इसको डिप्लॉयमेंट की। ठीक है, तो डिप्लॉय करने के डिफरेंट डिफरेंट तरीके, आप चेंज सेट से डिप्लॉय कर सकते हो, लेकिन चेंज सेट से डिप्लॉय करने के लिए आपको package.xml की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, आप वर्कबेंच से, आप vs code से और भी अदर टूल से, ठीक है, जिससे आप डेटा को डिप्लॉय कर सकते हो। ठीक है, तो अभी हम लोग डिप्लॉय या रिट्रीव दोनों चीजें, डिप्लॉय करना मतलब एक ऑर्ग से दूसरे ऑर्ग में भेजना, ठीक है, और रिट्रीव करना मतलब एक ऑर्ग से दूसरे ऑर्ग में डेटा को लेना। एक्सेप्ट करना मतलब रिट्रीव करना, और डिप्लॉय करना मतलब डिप्लॉय करना मतलब भेजना, ठीक है, सेंड करना, सेंड एंड रिसीव ऐसे। तो अगर आपको अभी ये जो चीज़ है, मुझे वर्क बेंच के थ्रू मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरीके से इसको रिट्रीव किया जाता है। क्यों? क्योंकि अभी हम लोग बैकअप निकाल रहे हैं, राइट। Package.xml का यूज क्या होता है? बैकअप निकालने के लिए और, और डिप्लॉयमेंट के लिए भी होता है, ठीक है। कैसे होगा आगे चल के बताऊंगा, अभी तो मैं हम पहले बैकअप निकालना सीख लेंगे, ठीक है। तो देखो अभी मेरे पास प्रोडक्शन एंड सैंडबॉक्स ऐसे दो ऑप्शन होते हैं। जब आप प्रोडक्शन की ऑर्ग को लॉगिन करोगे तब आपको प्रोडक्शन चूज करना है, और सैंडबॉक्स मतलब आपका यूएटी हो गया, डेवलपर ऑर्ग हो गया, क्यूए का ऑर्ग हो गया, इसके लिए, ठीक है। तो अभी हमारा डेवलपर का फ्री एडिशन का ऑर्ग है, ठीक है। तो इसका जो यूआरएल होता है वो लॉगिन डॉट salesforce ही होता है, तो प्रोडक्शन चलेगा, ठीक है। I agree करेंगे, लॉगिन विद salesforce करते। तो जैसे लॉगिन किया, इसने मेरे को एक्सेस पूछ रहा है, ठीक है, मेरी इस वाले क्रेडेंशियल के लिए, ठीक है। तो इसको अलाउ करेंगे। जैसे ही इसको अलाउ करेंगे ना, ये उस ऑर्ग में, उस ऑर्ग के साथ लिंक हो जाएगा। कौन? मेरा वर्क बेंच। वर्क बेंच क्या होता है ये मैं आपको अलग से समझा दूंगा, जिसको नहीं पता हो आप मेरे को बताओ, फिर मैं उस हिसाब से वीडियोस बना के दूंगा, ठीक है। तो अभी देखो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस है, ये सारा मैं आपको अलग वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। अभी अपने को रिट्रीव करना है, तो माइग्रेशन में जाएंगे और रिट्रीव करेंगे, ठीक है। रिट्रीव कर लिया, यहाँ से चूज फाइल करेंगे। चूज फाइल करने के बाद डेस्कटॉप पे जाएंगे और आपका जो पैकेज है, पैकेज वन, राइट, इसको ओपन करता हूँ। हो गया। सिंगल पैकेज सिलेक्ट करो, नेक्स्ट करो और रिट्रीव करो, ठीक है। अब देखो ये इन प्रोग्रेस है, अब जैसे हो जाएगा सक्सेस दिखा दिया, ठीक है। फेल भी होता है, अगर आपका कुछ डेटा मिसिंग है, कुछ है तो फेल भी होता है, ठीक है। देखो कितनी प्रॉपर्टीज है टोटल, आठ। आठ कैसे कैसे, एक ऑब्जेक्ट आया आपका, राइट, देन ये वाला ऑब्जेक्ट, ये ऑब्जेक्ट, ये आया, ये आया, ये आया, क्लास आया, टेस्ट क्लास आया, राइट, सब कुछ है, और एक package.xml की फाइल है, ओके। बस ये रिट्रीव हो गया, इसको आप डाउनलोड कर लो। कैसे करोगे, इसका Zip File डाउनलोड हो जाएगा। Zip File डाउनलोड हो गया, इसको क्या करोगे, शो इन फोल्डर कर लो। तो देखो ये हो गया इसका Zip File. तो ये मैंने आपको बताया कि package.xml की मदद से आप डेटा को रिट्रीव कैसे करोगे, समझे। ये होता है आपका package.xml। और अगर आपको डिप्लॉय करना है किसी दूसरी ऑर्ग के अंदर, तो पहली चीज तो अगर आपके पास आपके पैकेज में टेस्ट क्लास है, ठीक है, एपेक्स क्लास है, तो उसका कोड कवरेज 75 के अबव अगर रहेगा तो ही डिप्लॉय होता है। फील्ड वगैरह के लिए नहीं लगता है, से कवरेज, बट अगर आप एपेक्स क्लास एक ऑर्ग से दूसरे ऑर्ग में डिप्लॉय करते हो तो 75% कोड कवरेज लगता है। तो डिप्लॉय कैसे करेंगे वो भी मैं आपको नेक्स्ट सेशन में बताऊंगा। अगर आपको नहीं आता है तो मुझे बताओ वहाँ पे, ठीक है, कमेंट्स में बताओ, मैं फिर इसके ऊपर भी एक वीडियो बना के आपको दे दूंगा। ओके, तो आज के क्लास में बस इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम लोग सीखेंगे कि किस तरीके से हम लोग पैकेज का डेटा डिप्लॉय करेंगे दूसरी ऑर्ग के अंदर। ओके।